Very good morning, dear modern champs. How are you all? I hope you all are fine and enjoying your studies at homes. Students, take out your science books, open your chapter 11, Simple Machine. What is simple machine? सबसे पहले हम इस चैप्टर को रीड करें, आइए जानते हैं कि हमें इसमें पढ़ना क्या क्या है। नीड फॉर मशीन्स, हमें मशीन की ज़रूरत क्यों हुई। Types of machine, need of levellers and types of levellers one, two and three. ठीक है, इस चैप्टर में हमें इतनी सारी चीज़ें पढ़नी है, तो आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सिंपल मशीन का इंट्रोडक्शन। ठीक है, to take a paper, take a page of an old newspaper, you need to cut out a 10 centimeter square without, uh, uh, square out of it. आपको क्या करना है, एक न्यूज़पेपर लेना है और उसमें से 10 सेंटीमीटर का स्क्वायर कट करना है। आप कैसे कट करेंगे, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आप कैसे कट करेंगे? आप फॉलोइंग वेज का यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले आप टीयर करके हैंड से कट कर सकते हैं, नाइफ से कट कर सकते हैं और सिजर्स से भी कट कर सकते हैं। बट आप किसको प्रेफर करेंगे? प्रोबेबली हम सिजर से कट करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि हैंड से कट करने पे हमें एग्जैक्ट स्क्वायर का शेप नहीं मिलेगा, वो हल्का फुल्का टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, है ना। और नाइफ से कट तो जाएगा लेकिन बेटा वो सेफ नहीं है, उससे काटने में हम अपनी फिंगर्स को भी कट कर सकते हैं और एक्सीडेंट हो सकता है ना, फिंगर्स कट हो जाएंगी। और क्या हो सकता है, सिजर्स से जब हम कट करेंगे तो ये सेफ है, आसान है और जल्दी होने वाला, अ, रिजल्ट इसी से मिलेगा। सिजर्स से हम स्क्वायर ईजिली कट कर सकते हैं और ये बहुत ही क्विक एंड इजी वे है कट करने का सिंपल मशीन। सो सिजर्स क्या है, एक सिंपल मशीन है। हमें मशीन की ज़रूरत काम को आसान बनाने के लिए और जल्दी करने के लिए हुई। लाइक अ पेंसिल शार्पनर, जो कि एक पेंसिल को शार्प करता है। ठीक है, एक कार, अ, जो होती है वो हमें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में हेल्प करती हैं। और स्विंग मशीन, सिलाई मशीन जो है वो स्टिच करने का काम इजी कर देती है। सो, ये सारी जो मशीन्स हैं ये क्या हैं, हमारी सिंपल मशीन्स हैं। Simple machines are basic tool for applying a force and doing work. Simple machine जो होती है ये बेसिक टूल, सबसे ज़रूरी टूल यानी कि सबसे ज़रूरी आवश्यकता होती है जिस पे हम फोर्स लगा के अपना काम आसानी से कर सकते हैं। Complex machine are made by the combination of two simplex simple machines. Complex machines वो होती हैं जो दो सिंपल मशीन्स को ज्वाइंट करके यानी जोड़ करके बनाई जाती हैं, कॉम्बिनेशन होती हैं। सो, आपकी डेफिनेशन जो निकल के आती है सिंपल मशीन की वो क्या है, a simple machine are the basic tool for up for Applying a force on and doing work. और कॉम्प्लेक्स मशीन की डेफिनेशन क्या आती है? Complex machines are made by the combination of different types of simple machines. ठीक है, ये हो गई आपकी सिंपल मशीन और कॉम्बिनेशन मशीन की बात। कल हम बात करेंगे कि सिंपल मशीन के टाइप्स क्या-क्या होते हैं और साथ ही साथ हम जानेंगे कि लेवलर का यूज़ क्यों किया जाता है। तो आज हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि नीड ऑफ सिंपल मशीन क्यों हुई। तो क्यों हुई हमें नीड? काम को आसान बनाने के लिए हमें मशीन्स की नीड हुई और इससे जो है हमारा काम ईजिली, ईजी और क्विक वे में हो जाता है। तो आज के लिए सिंपल मशीन में इतना ही। आपका वर्क ये है कि आज आप इस चैप्टर को रीड करेंगे। सो, आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.